Hello learners, welcome to my channel Enlighten Knowledge. आज हम स्टडी करने जा रहे हैं एक न्यू चैप्टर के बारे में, वो है आपका Public Expenditure. बड़ा ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपका public finance का। तो बच्चे क्या होता है कि गवर्नमेंट कैसे खर्चा करती है, ठीक है, बहुत सारे रोल होते हैं गवर्नमेंट के आपकी इकोनॉमी को लेके, तो उसी को ही डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इसका मीनिंग क्या होता है और क्या-क्या इसकी classification की जाती है, कि कैसे किस तरीके से कौन-कौन से टाइप्स होते हैं Public Expenditure के। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको मैं बता देती हूँ, आप मेरा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर हर एक वीडियो की आपको पीडीएफ फाइल अवेलेबल हो जाएगी। और साथ ही में फेसबुक पेज को भी लाइक कर दीजिएगा, इन दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। शुरू कर लेते हैं। तो पहले के समय में क्या होता था कि जो रोल होता था ना गवर्नमेंट का, वो बड़ा ही लिमिटेड सा होता था कि हम लोग गवर्नमेंट को देखते थे कि सिर्फ उसने क्या है कि एक तरीके से शांति व्यवस्था बनाए रखनी है इकोनॉमी में, ठीक है, अ, मतलब पुलिस स्टेट हम लोग उसको जैसे कहते थे कि सिर्फ और सिर्फ लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करके रखना है। लेकिन आजकल क्या हुआ कि जो आपके गवर्नमेंट या पब्लिक अथॉरिटीज़ है ना, वो सिर्फ क्या है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन नहीं करती, बल्कि उसके साथ में, ठीक है, उसको भी करती है, लेकिन उसके साथ में क्या है इकॉनमी को कैसे डेवलप करना है, लोगों के, अ, सोशल वेलफेयर मतलब वेलबींग के बारे में सोचना, ह-, हर तरीके का जो भी ऑब्जेक्टिव होता है ना एक कंट्री को लेके कि उस अपनी कंट्री को आगे कैसे बढ़ाना है, तो गवर्नमेंट का रोल है ना वो दिन बर दिन बढ़ता ही जा रहा है, ठीक है, जैसे जैसे, और इस चीज़ को हम लोग क्या कहते हैं, एक वेलफेयर स्टेट बनाना। तो Introduction में भी बच्चे यही बताया गया है, जो आपका ट्रेडिशनल कंसेप्ट था वो था पुलिस स्टेट का, ठीक है, कि जस्ट क्या है हम लोग कहते हैं ना जस्ट पुलिस ही इम्पॉर्टेंट है जो कि लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करेगी, डिसिप्लिन रखेगी हमारी कंट्री में, ठीक है, बस उसको कहा जाता था। लेकिन जैसे जैसे हम लोग क्या है एक मॉडर्न स्टेट की तरफ बढ़ते जा रहे हैं, हमारे जो फंक्शंस हैं वो ना कि सिर्फ सोसाइटी को प्रोटेक्ट करना इंटरनल या एक्सटर्नल अटैक से, बल्कि और भी कितने सारे फंक्शंस हैं कि हमने क्या है ट्रांसफॉर्म करना है अपनी कंट्री को पुलिस स्टेट से किस में, वेलफेयर स्टेट में। क्योंकि जो आज का प्राइम ऑब्जेक्टिव है पब्लिक अथॉरिटीज़ का या गवर्नमेंट का, वो किसके बारे में सोचना है, सोसाइटी के बारे में सोचना। तो इसी तरीके से पब्लिक अथॉरिटीज़ को बहुत ज़्यादा क्या है इम्पोर्टेंस दी जाती है, और इस तरीके से किसकी इम्पोर्टेंस बढ़ जाती है Public Expenditure की, कि जो गवर्नमेंट है वो किस तरीके से खर्चा करेगी जिस त-, जैसे आपके क्या है गोल जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उसको क्या है अचीव कर सके। फिर है बच्चे आपका Public Expenditure होता क्या है।
Expenditure का मतलब क्या होता है बच्चे? खर्चा करना। अब जो Public Expenditure का मतलब क्या हुआ? That expenditure incurred by the central, state या फिर local government of a country, कि जो भी खर्चा आपकी सेंटर की गवर्नमेंट, स्टेट या फिर जो लोकल बॉडीज़ होगी, जैसे म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस हो गया, ठीक है, पंचायत हो गई, इन सभी का खर्चा जो किसके लिए किया जाए, लोगों के सोशल वेलफेयर के लिए, कंट्री को डेवलप करने के लिए, ठीक है, उसकी ग्रोथ करने के लिए किया जाए। तो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट जो होता है वो Public Expenditure का एक बहुत ही बड़ा सिग्निफिकेंस है। जैसे कि कंट्रीज है इंडिया, जहाँ पे बहुत ज़्यादा क्या है, खर्चा करना पड़ता है, वो अब वो खर्चा सिर्फ और सिर्फ आप लोग प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स पे नहीं छोड़ सकते ना, क्योंकि यहाँ पे Public Expenditure ज़रूरी है। इंडिया जैसे एक डेवलपिंग कंट्री है तो यहाँ पे बड़ी सारी ज़रूरत है, अभी भी यहाँ पे पॉवर्टी है, ठीक है, इलिटरेसी है, तो इन सभी को देखते हुए सरकार का जो रोल है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो डायरेक्ट ज़रूरी नहीं कि गवर्नमेंट डायरेक्ट पार्टिसिपेशन करे, लेकिन क्या है, गवर्नमेंट के जो ऐसे प्लान्स हों, ठीक है, दोनों के साथ मिलके भी काम किया जा सकता है, बल्कि ऐसे प्लान्स जो लेस डेवलप कंट्रीज़ के लिए बड़े ज़्यादा क्या है बच्चे, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ये था बच्चे आपका मीनिंग कि Public Expenditure होता क्या है। फिर हम पढ़ते हैं इसके जो आपके, अ, classification है, ठीक है, kinds है, उसको पढ़ लेते हैं। अब जो एक्सपेंडिचर सरकार करती है उसको ना बच्चे, अ, उसका नेचर क्या है, ठीक है, इसका इफेक्ट क्या पड़ेगा आपकी इकोनॉमी पे, उस तरीके से ना अलग-अलग तरीके से हमने उसको क्लासीफाई किया गया है। जैसे, अ, पर्पस क्या होगा एक्सपेंडिचर करने का, ठीक है, किस तरीके से एक्सपेंडिचर किया जाएगा, गवर्नमेंट के फंक्शंस क्या होते हैं, या, अ, तो इसीलिए बजट या Public Expenditure का मतलब क्या है, एक ना अनुमान लगाना, एस्टिमेट लगाना कि कितना खर्चा होने वाला है किसमें, डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स में और Non-development प्रोग्राम्स में, या फिर हम कह सकते हैं एक plan and Non-Plan programs में ड्यूरिंग द फिस्कल ईयर। तो बजट रिसीप्ट्स के जैसे पब्लिक या फिर Public Expenditure गवर्नमेंट का, इसको ना बच्चे जैसे बजट बनता है तो हम Revenue and Expenditure लिखते हैं ना, वैसे ही ये जो खर्चा है ना उसको भी आगे बांटा गया है। एक होता है Revenue Expenditure और दूसरा क्या होता है Capital Expenditure। अब इसको समझ लेते हैं, इसको ध्यान से समझिएगा। अच्छा, सबसे पहला क्या है आपका Revenue Expenditure, ठीक है। अब इसके करेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं Revenue Expenditure के, दो इसके करेक्टरिस्टिक्स हैं। Revenue Expenditure से रजे एक बात याद कर लो, आप ऐसे सोच सकते हो सैलरीज देना, ठीक है, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को, या ओल्ड एज पेंशन्स देना। अब ये सरकार करती है किसी, किसके लिए, सोशल वेलफेयर के लिए।
लेकिन इस चीज़ों से सरकार को कोई रेवेन्यू वैसे तो जनरेट नहीं ना हो रहा, मतलब कोई एसेट तो क्रिएट नहीं हो रहा, और ना ही अब देखो ना ही पैसा आ रहा है गवर्नमेंट का, बल्कि पैसा लग रहा है गवर्नमेंट का, ठीक है, कोई पैसा आ नहीं रहा। तो अब जो लोन उठाए हैं गवर्नमेंट ने उसको वो रीपे भी नहीं कर सकती, तो ना ही मतलब उसकी लाइबिलिटी में कोई कमी आएगी। तो यही तो दो करैक्टरिस्टिक्स हैं, ठीक है। सबसे पहले देखो क्या है, these expenditure do not create assets for the government. ये सरकार के लिए कोई भी एसेट्स क्रिएट नहीं करेगी। जैसे कि कौन सा एक्सपेंडिचर होगा फिर ये, ओल्ड एज पेंशन्स देना, सैलरीज देना, स्कॉलरशिप्स देना, ठीक है ना, इन सभी को किस में ट्रीट किया जाता है, Revenue Expenditure में। अब ये एक तरीके के रूटीन वाले एक्सपेंडिचर्स होते हैं, तो कोई भी एसेट ये क्रिएट नहीं करती। सेकेंड है, ये expenditure do not cause any reduction of liability of the government. कोई भी गवर्नमेंट की लाइबिलिटी में ये जो है रिडक्शन नहीं करते। अब जैसे ये खर्चा आ गया, expenditure on the repayment of loans, ठीक है, इससे तो गवर्नमेंट की लाइबिलिटी कम हो जाएगी, मतलब इसको हम लोग Revenue Expenditure में नहीं लेंगे, क्योंकि हमने क्या किया, लोन की रीपेमेंट कर रहे हैं ना, इसके, इसके साथ क्या हो रहा है, गवर्नमेंट की लाइबिलिटी रिड्यूस हो रही है। लेकिन Revenue Expenditure ऐसे खर्चे होते हैं जिससे सरकार की जो लाइबिलिटी है वो उसमें कोई भी रिडक्शन नहीं हो रही, क्योंकि ये सिर्फ सरकार अपनी तरफ से पैसा लगा रही है, उसके बदले में गवर्नमेंट को कुछ आ नहीं रहा। समझ में आ गया। नेक्स्ट हम लोग पढ़ते हैं बच्चे Capital Expenditure. अब Capital Expenditure की दो करैक्टरिस्टिक्स बिल्कुल Revenue Expenditure की उल्टी हो जाएगी। अब ये एसेट्स भी क्रिएट करेगी और इससे लाइबिलिटीज़ हैं जो गवर्नमेंट की वो भी क्या होगी, रिड्यूस होगी। तो सबसे पहला वही है, these expenditure create assets for the government. जैसे इक्विटी है, शेयर्स हैं, डोमेस्टिक या मल्टीनेशनल कॉरपोरेशंस के जो गवर्नमेंट खरीद लेती है उसके बदले में देखो गवर्नमेंट को प्रॉफिट्स आते हैं, ठीक है ना, कोई कंपनी खरीद ली है उसमें शेयर अपना है गवर्नमेंट का, तो वो एसेट है गवर्नमेंट के लिए। अब इससे क्या होता है, वो रीपे करती है लोन वगैरह को, उससे सरकार की जो लाइबिलिटी है वो भी धीरे-धीरे कम होना शुरू हो जाती है। तो इस चीज़ को हम लोग क्या कहेंगे, Capital Expenditure. अब और भी तरीके के एक्सपेंडिचर्स होते हैं, तो उससे पहले बच्चे ये देखो लिंक दिए गए हैं, ये आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दोनों लिंक्स प्रोवाइड हो जाएंगे, ठीक है। Telegram channel पे सभी के सभी आपको पीडीएफ फाइल अवेलेबल हो जाएगी। फेसबुक पेज पे आप मुझे कंटेक्ट भी क-, अ, कर सकते हैं, कोई भी आपको प्रॉब्लम है, डाउट है, आप मु-, आप वहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है, और अपडेट्स भी आपको मिलती रहेंगी वहाँ पे। अब अदर टाइप्स कौन से होते हैं Public Expenditure के? सबसे पहला टाइप Development Public Expenditure, बिल्कुल देखो साफ हो रहा है, ऐसा खर्चा जिससे इकॉनमी की डेवलपमेंट हो, सही बात है ना।
तो ये खर्चा कैसा खर्चा है जिसे ग्रोथ और डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ करती है आपकी गवर्नमेंट। इससे क्या होती है, प्रोडक्शन कैपेसिटी इंप्रूव होती है। एग्जाम्पल लिख लोगे, जैसे कोई खर्चा है सरकार एजुकेशन पे कर रही है, हेल्थ पे, इंडस्ट्रीज़ बनाने पे, एग्रीकल्चर, ट्रांसपोर्ट, रोड, कैनाल, ये सारे के सारे जो खर्चे हैं, ठीक है ना, ये सारे किस में आ जाते हैं बच्चे, डेवलपमेंट Productive Expenditure, जहाँ पे प्रोडक्टिविटी बढ़ रही है। सेकंड देखो क्या है, Non-development, या जिसको क्या कहा जाता है, Unproductive Expenditure. इसमें क्या आएगा बच्चे, इसमें आएगा आपका जैसे सरकार खर्चा कर रही है लेकिन इससे नेशन की प्रोडक्शन कैपेसिटी में बिल्कुल भी क्या है, राइज नहीं हो रहा, फ़र्क नहीं पड़ रहा। इसमें ऐसा खर्चा जैसे सरकार अपने कोई एडमिनिस्ट्रेशन पे खर्चा कर रही है, पुलिस पे, मिलिट्री पे, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने में, टैक्सेस को कलेक्ट कर लेना, जैसे देखो लोन लिया हुआ है उस पर इंटरेस्ट की पेमेंट कर देना, और इसमें ओल्ड एज पेंशन्स भी आ जाएगा, ठीक है। ये खर्चा क्या होता है, Non-development, इसके किसी की डेवलपमेंट नहीं हो रही है और इससे कोई भी प्रोडक्टिविटी इन्हांस नहीं हो रही। थर्ड है बच्चे Plan Expenditure. Plan Expenditure ऐसा खर्चा होता है जो बड़ा ही प्लानिंग से किया जाता है, ठीक है, इसी वजह से इसको प्लान डेवलपमेंट प्रोग्राम्स भी कहा जाता है। इसमें क्या होगा, दोनों के दोनों खर्चे इन्वॉल्व होंगे, कंजप्शन वाले भी और इन्वेस्टमेंट वाले भी खर्चे इन्वॉल्व होंगे, ठीक है। और ये कौन करता है, सरकार या फिर जो प्लानिंग कमीशन है हमारी गवर्नमेंट का। अब ये भी खर्चा देखो कौन सा खर्चा हो, जैसे एग्रीकल्चर पे करना हो गया, ये प्लानिंग से किया जाता है ना, पावर पे, कम्युनिकेशन, इंडस्ट्री, ट्रांसपोर्ट, ये सारे हो गए आपके Plan Expenditure. फिर है आपका Non-Plan Expenditure. अब इस तरीके का जो खर्चा होता है ये क्या है, प्लान डेवलपमेंट प्रोग्राम से बिल्कुल ही हटके होता है, परे होता है, जिसकी हमने प्लानिंग की ही नहीं होती, ठीक है। इसमें भी कंजप्शन और इन्वेस्टमेंट के एक्सपेंडिचर होते हैं। ये खर्चा एकदम से भी करना पड़ सकता है, ठीक है। इसमें क्या आएगा, जो गवर्नमेंट सब्सिडीज़ देती है, ये प्लानिंग से नहीं की जाती, ये रोज़ का चीज़ को देख के की जाती है, ठीक है, एकदम से की जाती है। सब्सिडीज़ दे रही है, डिफेंस पे खर्चा आ गया, लॉ एंड ऑर्डर पे खर्चा आ गया, या इंटरेस्ट जो है लोन लिए हुए हैं इंटरेस्ट की पेमेंट करनी हो गई, ये बच्चे सारे के सारे कौन से आते हैं, Non-Plan Expenditure में। फिफ्थ है आपका Transferable Expenditure. अब जो प्रोफेसर पिगू है ना, उन्होंने Public Expenditure को ना आगे दो भागों में बांट दिया था, एक था ट्रांसफरेबल और दूसरा था Non-transferable expenditure. अब बच्चे Transferable Expenditure एक ऐसा एक्सपेंडिचर होता है जो कि प्रोडक्शन से रिलेटेड नहीं होता या फिर इनकम से रिलेटेड नहीं होता, नहीं को याद रखना है, ठीक है। इसमें जस्ट क्या होता है, देखो ट्रांसफरेबल का है ना, इसमें पैसा क्या है, एक तरफ से दूसरी तरफ जा रहा है, इससे कोई भी प्रोडक्शन में इंक्रीज नहीं हो रहा, किसी की इनकम नहीं उसके अलावा जनरेट हो रही, ठीक है। ये क्या है, just transfer of income from government to the individuals and household. मतलब हमने ये सोचा है कि डिस्ट्रीब्यूट कैसे करना है पैसे को सोसाइटी में, जैसे कि स्कॉलरशिप्स, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस जैसे हम लोग महंगाई भत्ता कहते हैं, ये सरकार के द्वारा जो किया जाता है। इससे क्या हुआ, गवर्नमेंट ने अपनी इनकम किसको ट्रांसफ़र कर दी? पब्लिक को, ठीक है ना, इंडिविजुअल्स को दे दी, बस इसी वजह से इसको क्या कहा जाता है? Transferable expenditure. फिर है आपका Non-transferable expenditure. अब इसमें क्या होगा, एक ऐसा खर्चा जिससे क्या है, which result in exchange of goods and services, जिसके, जिससे आप लोग मनी है, मनी से गुड्स एंड सर्विसेज को खरीद पा रहे हो, उसका लेन देन कर पा रहे हो। तो प्रोफेसर पिगू ने इसको क्या कहा है बच्चे, रियल एक्सपेंडिचर, ठीक है। इसमें मेनली कौन-कौन सी पेमेंट्स आती हैं, जैसे कोई फैक्टर्स यूज़ कर रहे हो उस पर सरकार जो पेमेंट करती है, ठीक है, या आर्मामेंट्स पे, एजुकेशन पे, एग्रीकल्चर डेवलपमेंट पे, रेलवे पे, इस एक तरीके से समझ सकते हैं डेवलपमेंट के लिए जो खर्चे कर रहे हैं, मनी से आप लोग गुड्स एंड सर्विसेज का एक्सचेंज कर पा रहे हो, ये सारा किस में आ जाएगा, Non-transferable expenditure में। सेवन्थ है बच्चे आपका Current Expenditure. ऐसा एक्सपेंडिचर जो कि आपके करंट रेवेन्यू से मेट डाउन होता है और कोई भी कैपिटल एसेट्स की क्रिएशन नहीं करता है, ठीक है। देखो सेम सेम चीज़ें आ रही हैं, लेकिन बस उसकी वर्डिंग ऐसे जो इसका पॉइंट है ना वो चेंज किया हुआ है। इसको Current Expenditure कहते हैं, ठीक है ना, किसी को, अ, Plan Expenditure कहते हैं, Development Expenditure कहते हैं, तो इससे कोई कैपिटल एसेट्स तो क्रिएट नहीं हो रहे हैं। गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर जैसे कि डिफेंस पे, एडमिनिस्ट्रेशन पे, ये क्या है Current Expenditure, ठीक है ना, जो सिर्फ आपके करंट रेवेन्यू को ही मेट डाउन कर पा रहे हैं, इससे कोई भी कैपिटल एसेट्स की क्रिएशन नहीं हो रही। एट्थ है बच्चे Primary and Secondary expenditure. अब इंपॉर्टेंस को देखते हुए, ठीक है, Public expenditure की इसको ना आगे Primary और Secondary expenditure में बांट दिया। इंपॉर्टेंट कौन होगा? Primary वाला। Primary को हम लोग क्या कहते हैं, सबसे ऊपर, ठीक है ना, सबसे ज़्यादा ज़रूरी। तो Primary expenditure ऐसा खर्चा होता है जो कि कंट्री के एग्जिस्टेंस के लिए बहुत ज़रूरी होता है, जैसे लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना। पहले तो सबसे पहली चीज़ क्या होती है, कंट्री को बचा के रखना, ठीक है ना, एक्सटर्नल इन्फ्लुएंसेस से, या फिर आप लोग कह सकते हो उसका लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना, शांति बनाए रखना आपकी कंट्री में, ये सबसे बड़ा आपका ऑब्जेक्टिव होता है। और उसके बाद शुरू होता है बच्चे सेकेंडरी एक्सपेंडिचर, जिसमें क्या आता है, वेलफेयर करनी, डेवलपमेंट करनी कंट्री की, ठीक है। अब आजकल क्या है मॉडर्न टाइम्स में जितना Primary expenditure ज़रूरी है उतना सेकेंडरी भी ज़रूरी है, ठीक है ना। तो आपको इकॉनमी को अगर आगे बढ़ाना है तो दोनों ज़रूरी हैं, both primary and secondary expenditure are necessary for the development of country. Ninth है बच्चे आपका progressive, proportional and regressive public expenditure. ये चीज़ें आपने पढ़ी होंगी, देखो ये टैक्सेशन में भी आएंगी। Progressive, proportional and regressive public expenditure. अब, अ, प्रोफेसर डाल्टन ने इसको बांटा था, ठीक है, इन तीनों कैटेगरीज दी थी। Progressive बच्चे क्या होते हैं? Progressive होता है, अ, जैसे जैसे इनकम बढ़ती है ना, ठीक है, जैसे आप लोग टैक्सेस में मान लो, टैक्सेस में Progressive टैक्सेशन क्या होती है, जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी टैक्स का रेट भी उतना ही बढ़ेगा, ठीक है, जैसे कि हमारे इंडिया में चलता है। वो हम, हम किसको फॉलो करते हैं, Progressive टैक्सेशन को। इसका मतलब इसमें क्या चीज़ आएगी, Progressive Expenditure में क्या आएगा, higher income bracket people get less benefit out of the government expenditure. कि सरकार जितना खर्च कर रही है उसमें जो रिच होंगे, हायर इनकम ग्रुप होगा, उसको कम बेनिफिट मिलेगा और पुअर वालों को ज़्यादा मिलेगा। जैसे एजुकेशन पे, हेल्थ केयर पे, प्राइस शॉप्स जो हैं वो फेयर प्राइस शॉप्स खोलना, उससे बेनिफिट होगा ज़्यादा किसको, पुअर को, देन द रिच। Proportional क्या हो गया कि इसका इनकम से कोई लेना देना नहीं, भी एक फिक्स्ड जो है परसेंटेज इंक्रीज इन सैलरी, ठीक है, वो सारा क्या है Proportional चलेगा to the level of income. मतलब सभी को आप लोग इकट्ठा मान के चल रहे हो, इसका इनकम का कोई लेना देना नहीं है, एक फिक्स्ड परसेंटेज है जैसे सैलरी का, ठीक है, having proportional effect on every employ in example of proportional public expenditure. जितना मतलब फिक्स्ड परसेंटेज इंक्रीज नहीं होता, जैसे दस परसेंट किसी का इंक्रीज हुआ इनकम में, सभी का दस परसेंट ही हुआ ना, सभी को हमने क्या रख दिया, Proportional रख दिया ना, तो ये वो खर्चा होता है। लास्ट है बच्चे Regressive। Regressive Progressive का उल्टा होता है, ठीक है। इसमें हायर इनकम वाले ग्रुप को ज़्यादा बेनिफिट मिलेंगे और पुअर वालों को कम बेनिफिट मिलेगा। ये वैसे बिल्कुल ही उल्टा होता है क्योंकि Regressive Public Expenditure जितना ज़्यादा करोगे उतना बल्कि इकॉनमी आपकी नीचे जाएगी। इससे ना जो इनकम की इनइक्वालिटीज़ होती है, असमानताएं होती हैं, वो बढ़ना शुरू हो जाती है, ठीक है। तो ये वैसे आपको बताना ज़रूरी था। जैसे रिग्रेसिव टैक्सेशन क्या होता है कि पुअर वाले टैक्स ज़्यादा पे करते हैं, रिच वाले टैक्स कम पे करते हैं। तो मैंने दोनों इसीलिए बताया क्योंकि आगे हम लोग टैक्सेशन वाला चैप्टर भी पढ़ेंगे तो आपको वहाँ पे थोड़ा याद आ जाएगा कि हमें ये चीज़ें पता हैं, ठीक है, Progressive, Proportional एंड Regressive. तो ये था बच्चे kinds क्या होती हैं Public expenditure की। आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कोई भी डाउट हो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So like, share and comment and press the bell icon ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.